एक और नया दिन एक और नया सफर और मैं पहुंच चुका हूं कहां मैं पहुंच चुका हूं गुजरात के ऐसे बीच पे जिसे काफी कम लोग जानते हैं जिसे वलसाट का मीनी चुपाटी भी कहते हैं करतें जी हां मैं पहुंच चुका हूं अच्छ पे कुछ भाते हैं खाश बात यह है कि मुंवबै से यह काफी करीब है अगर आप मुंबै से ट्रेश पकने दो स्रिफ घंटे में आप वलसार पहुंच सकते हैं और वहां से तीथल बीच सिर्फ साड़े चार किलोमेटर दूर है क्योंकि ये बीच ज्यादा पॉपिलर नहीं है तो ज्यादा तर यहां क्राउड कम ही मिलता है अब कुल देख लीजिए यहां पर स्वामिना अन्संप्रादाय का एक बहुत बड़ा टेंपल है इसके अलावा आपको साइबाबा का भी एक टेंपल यहां पर मिल जाएगा और सबसे ब्यूटिफल पार्ट है जहां पर में फिलाल चल रहा हूं जी हां ब्यूटिफल वाकवे आपको बीच के किनारे किनारे इतना ब्यूटिफल संसेट का मजा लेके आप चल सकते हैं और सही माइने में बीच का इतनी आवाज धंडी हवा के बीच में आपको यह ऐसासी नहीं होगा कि आप करीबन 3-3 किलोमेटर चल चुके हैं सवाल आता है तीथल पहुँचे कैसे तीथल स्थ है वलसाड में जो आता है गुजरात में जी हां वलसाड मुंबई से करीबन तीन घंटे की ड्राइव या फिर दो घंटे बाई ट्रेन आप इजी लिए यहां से पहुंच सकते हैं ट्रेन से उतरने के बाद बाद रिक्षार्ज ट्रेंड से आप किसी को भी तीधल पूछ लेजे काफी फेमर्स पॉट है वल्सार्ड के लोगों के लिए आपको इजीली यहां पहुंचा देंगे क्वेशन नंबर टू कहां पे रुके तो तीधल में बहुत सारे आप्शन से इस्टे के बजेट फ्रेंडली से लेकर लक्षरी तक पर सॉल्टी बीच रिजोर्ट आप चूस कर सकते हैं जहां पर फेमिल रूम्स आपके लिए काफी अफोडेबल प्राइस पे आप बुक कर सकते हो अगोडा मेक्वाइट्रेप और बुकिंग डाट कॉम यह तीनों भी पोर्टल पे यह होटल अवेलेबल है अगर आप लक्षरी स्टे करना चाहते हैं यहाँ पर एक शांती रिजोर्ट करके रिजोर्ट है जहाँ को लेक वी और रिवर व्यू रूम्स मिल जाएंगे यह बहुत ही ब्यूटिफुल रिजोर्ट है मैं कुछ पिक्चर्स आपको दिखाना चाहाँगा इस रिजोर्ट के काफी ब्यूटिफुल था और मस्ट रेकिमेंड इट इफ यह त्रावलिंग विए फैमिली ट्रावलिंग विए फ्रेंग विए थैमिली बाएंगे झाल झाल